दोस्तों, किसी टेस्ट में आपके बगल वाला आपका सारा टेस्ट कॉपी कर ले और रिजल्ट के टाइम पे उसके आपसे ज़्यादा नंबर आ जाए, या फिर आपका दोस्त आपका पूरा असाइनमेंट कॉपी कर ले और आपके सबमिट करने से पहले वो टीचर को सबमिट कर दे और टीचर को लगे कि आपने उसका असाइनमेंट कॉपी करा है, तो ऐसी सिचुएशन में आपको बुरा तो लगेगा। और इससे ज्यादा बुरा लगता है Timberland को हर साल जब वो Woodlamd का India से रिवेन्यू देखते हैं। ये केस बड़ा इंटरेस्टिंग है, कैसे Woodlamd की एक स्ट्रेटेजी की वजह से उसने अपने सबसे बड़े कॉम्पिटिटर को India से बाहर भेज दिया। साथ ही हम इस केस स्टडी से दो बड़े इंपॉर्टेंट लेसन सीखेंगे। साल 1955 शुरुआत होती है Timberland शूज कंपनी की, जो कि आउटडोर एक्टिविटी के लिए काफी मजबूत और हैवी ड्यूटी जूते बनाती है। उसका सबसे फेमस बूट था द येलो बूट, जो आज तक चला रहा है, जो कि उसने 1973 में डेवलप करा था। Timberland के लिए सब कुछ सही चल रहा था, उसकी यूएसए में काफी अच्छी सेल थी और उसने बाहर भी अपने प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया था। फिर टाइम आता है 1980s का, जहां कनाडा में बैठे अवतार सिंह अपनी कंपनी शुरू करते हैं एरो ग्रुप, जो कि हैवी ड्यूटी विंटर शूज बनाती थी और उसे कनाडा और रशिया, जो कि उस टाइम यूएसएसआर था, वहां पे एक्सपोर्ट करती थी, क्योंकि इन दोनों ही जगह काफी ज्यादा ठंड पड़ती है, तो वहां ऐसे जूतों की डिमांड थी। पर कुछ कारण के बाद एरो ग्रुप के जूते यूएसएसआर में एक्सपोर्ट होने बंद हो जाते हैं और कनाडा की पॉपुलेशन भी काफी कम थी। तो अवतार सिंह डिसाइड करते अपनी कंपनी को India ले जाने की with a brand name Woodland. Product उनका सेम था, ऐसे हैवी ड्यूटी आउटडोर एक्टिविटी के लिए जूते बनाना। India आज के टाइम पे दुनिया की सबसे पॉपुलेटेड कंट्री है, या कहे तो दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट, और उस टाइम पे India सेकंड नंबर पे थी। तो अवतार सिंह Woodlamd के दो स्टोर खोलते दिल्ली में, सीपी में और साउथ एक्सटेंशन में। वहां से India में Woodlamd शूज की शुरुआत होती है। पर उनके सामने एक दिक्कत थी कि India में ऐसा कोई आउटडोर एक्टिविटी का चलन नहीं था। पर एक चीज उनके फेवर में काम करी, वो था नॉर्थ India का वेदर। नॉर्थ India में दिसंबर और जनवरी के टाइम में बहुत जोर की ठंड पड़ती है, तो ऐसे लोग जिन्हें सुबह शाम अपनी ड्यूटी पे जाना था उन्हें ऐसे जूतों की जरूरत थी और ये चीज Woodlamd के फेवर में काम करती है और Woodlamd की सेल India में शुरू होती है। अपने आप को दूसरों से अलग दिखाने के लिए Woodlamd ने अपने जूतों का प्राइस दूसरों से ऊपर ही रखा और जो उनका यूनिक सेलिंग पॉइंट था वो था उनकी मजबूती और ड्यूरेबिलिटी। आपने भी ये चीज देखी होगी, अगर कोई Woodlamd का जूता एक बार लेता है तो वो उसे काफी टाइम तक चलाता है, क्योंकि वो जूते जल्दी से खराब नहीं होते। और India में तो लोग चाहते ही ऐसे प्रोडक्ट है जो वो एक बार ले और वो लंबे टाइम तक चले बिना खराब हुए। तो Woodlamd की सेल इस वजह से India में बढ़ती गई। आपने देखा होगा Woodlamd अपनी मजबूती दिखाने के लिए यूट्यूब पर अलग अलग एक्सपेरिमेंट वीडियो बनवाता रहता है और यही Woodlamd की यूएसपी है। पर Woodlamd के साथ दो बड़ी दिक्कतें थी। पहली दिक्कत थी कि उनके प्रोडक्ट नॉर्थ India में तो अच्छे बिक रहे थे, पर साउथ India में उनकी सेल काफ़ी कम थी।
इसका कारण था साउथ India का वेदर। नॉर्थ India में वेदर काफ़ी एक्सट्रीम है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ती है और ठंड भी। वहीं साउथ India का वेदर इतना एक्सट्रीम नहीं है, वहाँ ठंड कम पड़ती है। तो Woodlamd ने अपना फोकस साउथ India में शूज़ की जगह सैंडल्स और दूसरी चीज़ों पे फोकस करा जो कि साउथ के वेदर को सूट करती है, और वहाँ से फिर साउथ में भी Woodlamd की सेल बढ़ने लगी। इसके बाद Woodlamd की दूसरी दिक्कत ये थी कि उनके स्टोर में सिर्फ आदमी ही आते थे, बच्चे और औरतें उनके स्टोर में नहीं आती थी क्योंकि उनके लिए कुछ ज़्यादा प्रोडक्ट थे ही नहीं। तो Woodlamd इसका सॉल्यूशन निकालती है और नई ब्रांड लॉन्च करती है वुड्स, जिनका फोकस था बच्चे और औरतें। अब इन सब के बीच Timberland India में आकर चला भी जाता है। 2011 में Timberland India में एंटर करता है और मात्र चार साल में 2015 में Timberland India से बाहर चला जाता है, क्योंकि लोगों को लगा Timberland कोई यहीं की लोकल ब्रांड है जिसने Woodlamd की कॉपी करी है, क्योंकि इनका लोगो भी सेम था, नाम भी लगभग सेम था और प्रोडक्ट भी सेम थे। पर जबकि इसका बिल्कुल उल्टा है, Timberland Woodlamd से काफी पहले शुरू हुई थी और उसने ये प्रोडक्ट पहले बनाने शुरू करे थे। पर क्योंकि India के लोग Woodlamd को इतने सालों से देखते आ रहे थे तो उन्हें Timberland से ज्यादा Woodlamd पर ट्रस्ट था। आपको याद होगा हर साल पहले Woodlamd का न्यूज़पेपर में डेली एड आता था एक कॉर्नर पे, तो लोग अगर किसी मजबूत जूते के बारे में सोचते थे तो उनका नाम सीधा Woodlamd पे आता था और इस वजह से लोगों ने Timberland को नहीं अपनाया। अब India एक ऐसी मार्केट है जहाँ लोकल ब्रांड्स तो ये दिखाती है कि वो कोई बाहर की ब्रांड्स है और फॉरेन ब्रांड ऐसे दिखाती है कि वो India की ही ब्रांड है। अब Timberland थी तो बाहर की ब्रांड, पर लोगों को लगा कि वो यहाँ की कोई लोकल ब्रांड है जो कि Woodlamd की कॉपी कर रही है। तो इस वजह से Timberland को India में, जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी मार्केट है, उससे हाथ धोना पड़ा। अब इस चीज़ से हमें दो इंपॉर्टेंट लेसन सीखने को मिलते हैं। पहला कि कॉपी करना इतनी भी बुरी बात नहीं है, वो भी जब तब उससे आपके पैसे बन रहे हो। एप्पल के सीईओ टिम कुक तो यही कहते थे, अगर किसी को कॉपी कर कर मेरा प्रोडक्ट अच्छा बन रहा है तो मैं बेझिझक उसे कॉपी कर लेता हूँ। ये तीन भाई तो ऐसे हैं जिन्होंने अब तक जितने भी बिजनेस बनाए हैं वो सारे कॉपी के ही बनाए हैं और बाद में अपना बिजनेस वो ओरिजिनल ब्रांड को बेच देते थे और इस चीज से इन्होंने काफी कमाया है। अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बताओ। और दूसरा लेसन है टेक क्विक स्टेप्स, यानी आपको जो भी करना है वो आप जल्दी करो, कल के इंतजार में मत रहो। हो सकता है वो सेम चीज आपकी कोई कॉपी कर ले, जैसा Woodlamd और Timberland के केस में हुआ। आपने एक चीज देखी होगी, आपके मन में अगर कोई आइडिया आता है, आपने देखा होगा वो सेम आइडिया किसी ने एग्जीक्यूट कर दिया होता है और वो उससे लाखों कमा रहा होता है। और आज के टाइम में तो चेंजेस बड़ी जल्दी जल्दी हो रहे हैं, तो आपको जो भी करना है वो जल्दी करो। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।